Question number 4 Question number 4 में कहता है Harry's income statement shot a loss for the year of 2040 loss कितना रहे 2040 It was later discovered that motor expense 480 have been included in non-current investment क्या कहता है हमारा एक expense था motor expense हो तो हमने गलती से asset में डाल दिया मतलब जब यह entry बनाएंगे सही बनाएंगे क्या entry बनाएंगे asset में डाल दिया था तो asset को credit कर दो और expense को debit कर दो अब हमें motor expense को बढ़ा देना है याँ देगो हम already loss में जा रहे है जब एक और expense आजाएगा तो loss बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा बढ़ जाएगा अगर profit होता तो वो कम हो जाता अगर loss है तो minus यह already minus में आ रहा है तो minus minus क्या हो जाएगा प्लस, तो 2040 में 480 आड़ कर ले, तो कितना हो जाएगा जी, 2520 हो जाएगा 2520, तो C आंसर आएगा